हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे चैनल कपिल्स रसोई में। आज हम बनाने वाले हैं कैबेज की सब्जी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो बढ़ते हैं इंग्रेडिएंट्स की तरफ। कैबेज की सब्जी बनाने के लिए हमें चाहिए कैबेज, इसको हमने छोटे छोटे टुकड़े में काट लिए हैं। आलू, इसे भी हमने छोटे छोटे काट लिए हैं। प्याज, धनिया पत्ता, दो दालचीनी और दो इलायची, धनिया पाउडर, कुछ फ्रोज़न मटर, लाल मिर्च पाउडर, फाइनली चॉप्ड टमाटर, जीरा, अदरक लहसुन का पेस्ट, गरम मसाला, नमक, हल्दी और ऑयल। ऑयल हम लोग का गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे ये इलायची और दालचीनी। फिर डालेंगे हम ये जीरा। जीरा को हल्का स्प्लैटर होने देंगे। अब डालेंगे हम ये ओनियन। इसे हल्का सा मिक्स कर लेंगे और इसे हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। कुछ टाइम के बाद आप देख सकते हैं कि प्याज का हल्का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी हम हल्का फ्राई कर लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चा स्मेल चला जाए। कुछ टाइम फ्राई करने के बाद ये अदरक लहसुन का कच्चा स्मेल जा चुका है। अब इसमें डालेंगे हम ये बारीक कटे हुआ टमाटर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ। और इसे ढक के हम टमाटर सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। लगभग दो मिनट के बाद ये टमाटर हल्का सॉफ्ट हुआ है, इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम ये नमक, ये बस मसाला के लिए डालेंगे। फिर हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, और लाल मिर्च पाउडर, ये सारा डाल के इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मिक्स होने के बाद इसे हम ढक के कुछ टाइम के लिए पकने देंगे। कुछ टाइम के बाद मसाला को हम हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम हल्का सा पानी। बस थोड़ा सा ही पानी डालेंगे, फिर इसे मिक्स कर लेंगे। फिर इसे ढक के और कुछ टाइम के लिए पकने देंगे। कुछ टाइम के बाद हम चेक करेंगे। आप देख सकते हैं ये मसाला हम लोग का अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे हम इसमें आलू और ये फ्रोज़न मटर। इसे मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे हम कैबेज। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम ढक के हल्का सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। कुछ टाइम के बाद ये कैबेज हल्का सॉफ्ट हो चुका है। इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे ढक के चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम में पकने देंगे। लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। अब चेक करते हैं। ये कैबेज अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब आखिर में डालेंगे ये गरम मसाला। इसे बस एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे।
अब हम गैस बंद कर लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ता गार्निश कर लेंगे और इसे सर्व करेंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।